आज हम जिस विषय का अध्ययन करेंगे वो है आपके जो वेरिएबल्स होते हैं रिसर्च में वो क्या होते हैं और उन रिसर्च के वेरिएबल्स का जब हम अध्ययन करेंगे तो रिसर्च के वेरिएबल्स की बात करें तो वेरिएबल या चर है क्या? तो चर आप जानते हैं, चर और अचर दो चीज़ें होती हैं। अचर जिनका मान फिक्स हो और चर जिनका मान परिस्थिति के अनुरूप क्या हो, बदले। जैसे आपका एक्स वाई जेड ई कैसे? अगर x प्लस वाई बराबर दो कर दिया तो x की वैल्यू वेरी कर जाएगी। X square minus y square बराबर एट कर दिया तो क्या फिर भी x की वैल्यू क्या होगी, वेरी। अर्थात परिस्थिति बदलने पर जिनका मान बदले उन्हें क्या कहेंगे, चर। तो हम अगर कोई चीज़ स्थिर ही है तो उसका अध्ययन क्यों करेंगे? तो समस्याएं जो होती हैं शोध की, उसमें हम ऐसी चीज़ें लेते हैं जिनका जिनका जो मान है वो बदलता है। तो बदलता है तो क्या, ठीक है, उसे हम क्या कहेंगे, चर। लेकिन चर के अगर प्रकार की बात करें तो दो प्रकार के चर आपने पढ़े होंगे, क्या, गुणात्मक और मात्रात्मक। तो गुणात्मक चर वो चर है जिसमें आप गुणों का अध्ययन करते हैं शब्दों के माध्यम से, और मात्रात्मक चर <coughs> आपके वो चर हैं जो आप संख्याओं के रूप में, आपको आंकड़ों के रूप में प्राप्त होते हैं। अब इसमें भी आंकड़ों में दो प्रकार के होते हैं, क्या आपका एक सतत है और एक असतत है। तो सतत चर वो चर हैं जो किसी भी संख्या को धारण कर ले नंबर लाइन पे, जीरो से वन के बीच पॉइंट वन भी, पॉइंट वन वन भी, मतलब कोई भी संख्या धारण कर दे। जैसे लंबाई, लंबाई में क्या है, आप सेंटीमीटर में मिलीमीटर में करके पॉइंट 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 कर सकते हैं। और असतत चर वो चर हैं जो सिर्फ और सिर्फ पूर्ण संख्याओं को ही क्या करें, धारण कर सके। जैसे छात्रों की संख्या, पता चला कक्षा में एक मेरे जैसा स्टूडेंट और एक दुबला पतला, तो आप ये कहेंगे कि ये डेढ़ है वो एक आधे हैं, नहीं, या ढाई लोग हैं या डेढ़ लोग हैं, ऐसा नहीं। हम क्या करेंगे, कहेंगे दो लोग। परिवार में जो लोगों की संख्या है ये भी क्या है आपकी सतत चर असतत चर के अंतर्गत आती। अब हम बात करेंगे कि इनको नापने का लेवल क्या होता है। तो नापने का लेवल भी चार है आपका, नामित, क्रमित, अंतराल और अनुपात। तो पहला स्तर जो नामित है, इसमें शब्दों के माध्यम से, जैसे किसी को नाम देने ना, लड़का है लड़की है, दो ग्रुप बांट दिया, ग्रामीण है शहरी है, तो जो दो इंडिपेंडेंट मतलब स्वतंत्र ग्रुप की बात करें उनको शब्द नाम दे दिया जाए, ऐसे स्तर का मापन आपका सबसे निचला निम्नतम स्तर का है और इसे क्या कहेंगे, नामित स्तर। तो इसमें क्या होता है, स्वतंत्र चर होते हैं दो, जिनके बीच में कोई संबंध नहीं होता। फिर दूसरा आपका क्रमित। क्रमित जैसे 50 नंबर का पेपर है और कोई पाया 40, कोई पाया 30, कोई पाया पैंतीस। तो इसमें कहेंगे मान लीजिए ये सबसे लोएस्ट है, ये सेकंड आया या फर्स्ट है, तो एक ही स्कोर में से क्या है, तो इसमें कोई ना कोई संबंध होगा ना। हाँ, एक ही टेस्ट से लिया गया है, तो एक ही टेस्ट से लिया गया क्या, ये तीन आपके स्कोर्स हैं, तो ये क्रमबद्ध करेंगे फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो थर्ड, तो ये स्तर का क्या किसे कहेंगे, इस स्तर के मापन को आप कहेंगे क्या, क्रमित स्तर। लेकिन देखिए तो क्या जितना डिफरेंस इसमें इसमें क्या उतना इसमें है, इसमें दस का है, इसमें पाँच का है, तो ये उतना अच्छा नहीं माना गया। तो फिर तीसरा लेवल आया आपका रेशियो, सॉरी इंटरवल लेवल। तो इंटरवल लेवल, लेवल जो होता है आपका मापन का, उसमें क्या करते हैं कि जो इंटरवल है वो सेम कर देते हैं। जैसे आपका थर्मामीटर, तो जितना डिफरेंस आपका 102 103 के बीच में होगा उतना ही आपका <coughs> उतना ही नब्बे इक्यानवे सॉरी अट्ठानवे और सत्तानवे के बीच में होगा, या निन्यानवे और सौ के बीच में होगा। लेकिन इसमें ज़ीरो से नहीं नापते, ठीक है। तो इससे भी अच्छा आपका स्तर आया क्या, अनुपात स्तर, जिसमें ज़ीरो से नापते हैं। पता चले किसी की लंबाई मापिए और इतना सेंटीमीटर छोड़ दीजिए, ज़मीन पर लथड़ता रहे, उसके बाद नीचे लगाइए और नापना शुरू करिए, तो क्या अच्छा क्या आ जाएगा, नहीं सही नापेगा नहीं। तो जिसमें एक आपका परम शून्य हो, निरपेक्ष शून्य हो, उस स्तर के मापन को अनुपात स्तर का कहते हैं, और ये सबसे अच्छा लेवल माना जाता है, ठीक है। तो ये आपके क्या हुए, जो हम चर को जिनका अध्ययन करते हैं उनके नापने का क्या लेवल। अब जैसे मैंने आपको कल एग्जाम्पल दिया कि हमें अध्ययन करना है किसका, बोर्ड एग्जाम पर, बोर्ड परीक्षा में बालकों के तनाव स्तर का अध्ययन। अभी बोर्ड एग्जाम चल रहा है ना, तो इसका अगर हम अध्ययन करेंगे तो क्या है ये आप जानते रहिए। इसमें कुछ वेरिएबल्स हैं जिनका हम अध्ययन करते हैं। तो जब हम इसको इसका अध्ययन करेंगे तो हम कौन सी विधि अपनाएंगे, प्रयोगात्मक शोध की, ठीक है। तो प्रयोगात्मक शोध में दो चीजें होती हैं आपके, एक प्रयोगात्मक समूह और एक नियंत्रित। दो हम ग्रुप डिवाइड करते हैं, जिसमें एक का सामान्य परीक्षा रहेगा और एक का क्या होगा, बोर्ड का एग्जाम रहेगा। तो इसमें हमें ये देखना है कि ये चर कितने प्रकार के, तो ये एक चर है और एक ये चर, ठीक है, जिसका हम अध्ययन कर रहे हैं वो चर है ना। बोर्ड एग्जाम बदलेगा तो ऐसे नॉर्मल एग्जाम भी बदल सकता है, फॉर्मेटिव असेसमेंट हो सकता है, समेटिव असेसमेंट हो सकता है, तो बहुत सारी चीज़ें बदल सकता है। तनाव भी बदल सकता है, तनाव की जगह हम कुछ और भी ले सकते हैं, है ना। आप किसी भी चीज़ का भय का और किसी भी चीज़ का आप अध्ययन कर सकते हैं। तो यहाँ हम देखेंगे कि चर कितने प्रकार के, तो चर हम मुख्यतः तीन प्रकार के कह सकते हैं इसमें। आपका पहला है आपका स्वतंत्र चर। ऐसे चर जो जिनका प्रभाव, जिन पे हम मैनिपुलेशन करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? स्वतंत्र चर, जैसे जिसमें हेर फेर करते हैं। फिर एक होता है आश्रित चर। तो आश्रित चर वो चर हैं जिन पर हम प्रभाव देखते हैं। और थर्ड क्या है आपका? समाकलित चर। ठीक, इस समाकलित चर में भी आपका दो होता है, एक मध्यवर्ती, ठीक है, और दूसरा बाह्य चर, इनवेरिएंट और एक्सटर्नल वेरिएबल। तो इनवेरिएंट वेरिएबल क्या होगा आपका और एक्सटर जो एक्सटर्नल वेरिएबल क्या होगा, इसका हम अध्ययन करेंगे। अब देखिए यहाँ बात करते हैं इस बोर्ड परीक्षा में बालकों के तनाव स्तर का जो हम अध्ययन है वो कर रहे हैं। तो इसमें बताइए कि स्वतंत्र चर क्या है जिसमें मैनिपुलेशन करेंगे। तनाव का तो अध्ययन करना है तो उसमें मैनिपुलेशन तो करना नहीं, तनाव का तो अध्ययन करना ही। यहाँ हम मैनिपुलेशन जिसमें करेंगे ये बोर्ड परीक्षा, परीक्षा में हम क्या करेंगे, मैनिपुलेशन करेंगे, कोई सामान्य होगी कोई बोर्ड होगी, ठीक है। तो इसमें स्वतंत्र चर क्या हो गया आपका? बोर्ड एग्जाम आपका स्वतंत्र चर है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है, या इसे बोलते हैं कारण चर, जिसके कारण कुछ होता है। दूसरा, जिस पर अध्ययन देखेंगे, जिस पर, तो तनाव पर, कि तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो तनाव पर प्रभाव पड़ रहा है तो हम पर या प्रभाव चर इसको बोलेंगे या आश्रित चर बोलेंगे। तो प्रभाव या आश्रित चर क्या हो गया इसमें? तनाव हो गया। अब ऐसा भी है कि हो सकता है बच्चे का कोई करंट ऐसा कोई भय हो, चिंता हो जो हमें नहीं पता हो, और इस टेस्ट को, ये एक्सपेरिमेंट को क्या करे, वो प्रभावित करे, तो वो चर कौन सा होगा आपका? मध्यवर्ती चर। वो चर आपका मध्यवर्ती चर कहलाएगा। अब मध्यवर्ती चर के बाद भी बात करें तो क्या आप उस बालक के घर का वातावरण चेंज कर सकते हैं या आप विद्यालय के पूरे वातावरण को चेंज कर सकते हैं परीक्षा के लिए? नहीं ना। तो ये ऐसे चर जो वातावरण समय जो बाह्य रूप से आपको प्रभावित करते हैं, तो इन चरों को क्या कहते हैं? बाह्य चर। अब इस स्वतंत्र में भी दो प्रकार के चर होते हैं, एक होता है आपका संचालित और एक होता है जैविक। जैसे किसी का आ, लिंग है, मेल फीमेल, बुद्धि है, आयु है, तो हम कर सकते हैं ना बुद्धि के अनुसार इसका प्रभाव तो कई बच्चों पे करते हैं, लेकिन क्या इसमें मैनिपुलेशन कर सकते हैं? नहीं। तो जो जैविक रूप से आपके गुण हैं तो उन्हें जैविक स्वतंत्र चर कहते हैं, और जिस पे मैनिपुलेशन कर सकते हैं जैसे आपका बोर्ड परीक्षा, इसको संचालित स्वतंत्र चर कहेंगे। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो इसमें आती हैं। अब देखिए इन चरों को जब मेजर करते हैं तो इसमें क्या आती है, कुछ त्रुटियां। त्रुटियां क्या होंगी? व्यक्तिगत त्रुटियां, चर त्रुटियां, स्थायी और व्याख्या। अगर जो मापन करता है, जो अनुसंधान करता है, उसके द्वारा कोई त्रुटि होती है तो इसको कहेंगे व्यक्तिगत त्रुटि। अगर वेरिएबल्स के ड्यूरेशन में या वेरिएबल्स हम नाप कुछ रहे हैं या हमें खुद क्लियर नहीं है, उसकी जो चरों को परिभाषित किया वही गलत है, तो कौन सी संबंधित त्रुटि है? चर संबंधी। अगर हम स्थायी त्रुटि की बात करें तो सब कुछ सही किया, लेकिन जो उपकरण लिया उसी में प्रॉब्लम आ गई, उसकी रिलायबिलिटी नहीं है, वैलिडिटी नहीं है, या वो चीज़ नहीं नापना, वैध वैधता नहीं है जिस चीज़ जिस चीज़ के लिए उसको बनाया गया, तो हम देखेंगे कि पूरे टेस्ट में वो स्थायी रूप से त्रुटि दिखेगी। और अगर व्याख्या में अगर कोई त्रुटि आई, जैसे आप नल हाइपोथेसिस बनाते हैं तो अल्फा एरर होता है, बी, बीटा एरर हो जाता है ना, कि हाँ सही होता है हम गलत कर देते हैं, या गलत होता है सही कर देते हैं, या लेवल ऑफ जो सिग्निफिकेंस होता है वो हमने गलत कर दिया। तो व्याख्या के दौरान जो त्रुटियाँ आती हैं उन्हें कौन सी त्रुटि कहेंगे? व्याख्यात्मक त्रुटि। तो ये आपका जनरल इंट्रो है कि एक्सपेरिमेंट जो आप करते हैं रिसर्च, उसमें जो वेरिएबल्स होते हैं वो क्या होते हैं। तो पहले गुणात्मक मात्रात्मक, तो गुणात्मक वाला भी आपने देख लिया, मात्रात्मक भी देख लिया। उसके बाद हमने क्या देखा कि हाँ कितने प्रकार के होते हैं, कैसे कैसे प्रभावित करते हैं और क्या इनमें त्रुटियां होने की संभावना है। नेक्स्ट वीडियोस में आपको आगे, इसके आगे हम अध्ययन करेंगे कि कौन-कौन सी विधियां हैं हमारे एक्सपेरिमेंट की।